कोशन है तूडीकर किस शेत्र का प्राचिन नाम है तो इसमें हमार करेक्ट आंसर है ओप्षन नमर सी दमो शेत्र का प्राचिन नाम है तूडीकर निक्षन नमरा राज्य में बेटी बचाओ दिवसे कब मनाया जाता है तो इसमें हमार करेक्ट आंसर है ओप्षन नमर भी प्र दिवसे नेक्षण अमारा मद्यप्रदेश का कौन सा इस्तानों को यूनिस्को की विश्व विरासत में शामिल नहीं है तो इसमें हमाया करेक्टानसर है ऑप्सिन नमबर सी परियटक नगरी पंच मढड़ी को शामिल नहीं किया गया है यूनिस्को ने विश्व विरासत में इसके अलावा खजुराओ के मंदिर, साची के बहुत इस्तूप और भीम बेटका के शेल चित्रेवा में शेल अश्रे इन सभी को शामिल किया गया है। नेक्ष नमरा नर्मदा नदी की लंबाई कितनी हैं। इसमें हमाँ करेक्ट आंसर है ऑफ्ष नमर सी, तेरा सो बारा किलोमेटर है नर्मदा नदी की कुल लंबाई। नेक्ष नमरा मद्ध्य प्रदेश में DNA प्रियोक्षाला कहां इस्तापित की गई है। तो इसमें हमारा correct answer है, option number D, सागर के अंदर स्थापित की गई है, DNA प्रियोक्षाला, मद्यपरदेश में, निक्षिन हमारा, मद्यपरदेश के, किस शहर को साइन्स सिटी के रूप में, विक्सित किया जाएगा, तो इसमें हमारा correct answer है ओफ्षिन नमर सी देवाश सहर को विक्सित किया जाएगा sign city के रूप में नेक्शन नमरा जाबूआ के सम्मद्द में कौन सा कथन ऐसत्य है तो इसमें हमारा correct answer है ओफ्षिन नमर यह अनुस्चित जाती बहुले जिला है यह option बिल्कुल गलत है इसके अलावा बील जाती पाई जाती है बिल्कुल सही है मेग नगर औद्योगी केंदर है बिल्कुल सही है C option है आदियोसी शोध संचार केंदर है तो यह option भी सही है नेक्शन अमरा मद्यप्रदेश का पहला food erodiation plant के इस्तापना कहां की गई है तो इसमें हमारा correct answer है option number B indoor के अंदर की गई है food erodiation plant की इस्तापना नेक्शन अमरा टीकमगण जिला मद्यप्रदेश के किस संभाग में इस्तित है तो इसमें हमारा correct answer है option number C सागर संभाग में इस्तित है टीकमगड जिला नेक्षन अमरा अमरकंटक परवत की उंचाई कितनी है तो इसमें हमार करेक्ट आंसर है ओप्शन अमर बी 1066 मिटर है अमरकंटक परवत की उंचाई नेक्षन अमरा मद्यपरदेश में सबसे पहले बोक्साइड कहां से उत्खनित किया गया था तो इसमें हमार करेक्ट आंसर है ओप्शन अमर सी कटनी से उत्खनित किया गया था सबसे पहले बोक्साइड नेक्षन अमरा राला मंडल अभ्यारण मद्यपरदेश के किस जिले में इस्तित है तो इसमें हमाँ correct answer है option नमर B इंदोर जिले के अंदर इस्तित है राला मंडल अभिहरन नेक्ष नमर मद्य प्रदेश में कुल अभिहरनों की संख्या कितनी है तो इसमें हमाँ correct answer है option नमर C 25 है कुल अभिहरनों की संख्या नेक्ष नमरा टॉंस नदी का उद्गम जिला कौन सा है तो इसमें हमाँ correct answer है option नमर B सतना जिला है जो कि टॉंस नदी का उद्गम जिला है नेक्ष नमरा बढ़वानी जिला कौन सी नदी के तरट पर बसा हुआ है तो इसमें हमाँ correct answer है option नमर C नर्मदा नदी के तरट पर बसा हुआ है बढ़वानी जिला जिला